Hello friends, welcome back to our channel. आज हम लोग मल्टीप्लिकेशन के दो अमेजिंग से ट्रिक सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग टू नंबर डिजिट के मल्टीप्लिकेशन के ट्रिक सीखेंगे, जिस नंबर में एक खासियत होगी। वो खासियत ये होगी कि उसका जो पहला वाला नंबर है वो सेम टू सेम होगा और जो दूसरा वाला नंबर होगा, यानी कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फोर्टी सेवन और फोर्टी थ्री है तो सेवन प्लस थ्री करेंगे तो टेन आता है, ठीक है। इन दोनों का टोटल होगा टेन। ऐसे नंबर का जब हम लोग का मल्टीप्लिकेशन करना रहेगा तो सबसे पहले हम लोग सेवन से थ्री को मल्टीप्लाई कर लेंगे, जो कि हो जाता है आपका ट्वेंटी वन। एंड ये जो फोर है उससे क्या करेंगे, वन ऐड कर लेंगे, मतलब कि फाइव, फाइव इंटू फोर, तो फाइव इंटू फोर आपका हो जाता है ट्वेंटी। तो this will be the right answer. हम लोग जब मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो हमारा दो स्टेप तो लगता ही है मल्टीप्लाई करने में, तो हम लोग सिर्फ एक ही स्टेप में कर लें और आसानी से बहुत ही जल्दी अपने माइंड में ही कैलकुलेट कर लें, इसीलिए ये ट्रिक अप्लाई होता है। चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं हमारा दूसरा एग्जाम्पल। तो यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं eighty five into eighty five. दिख रहा होगा फ्रेंड्स, अगर फाइव प्लस फाइव करते हैं तो हमारा टेन आता है और पहला जो नंबर था वो दोनों सेम टू सेम है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, फाइव इंटू फाइव कर लेंगे तो वो हो जाता है आपका ट्वेंटी फाइव। और एज हमने बताया था कि एट प्लस वन करेंगे मतलब नाइन, नाइन इंटू एट करेंगे तो कितना आता है seventy two. This is the answer. चलिए फ्रेंड्स एक और एग्जांपल ले लेते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। Thirty two into thirty eight है ना, यहाँ पे भी एट प्लस टू करेंगे तो टेन होता है और दोनों सेम नंबर है। तो हम लोग क्या करेंगे, एट इंटू टू कर लेते हैं तो वो आपका हो जाएगा सिक्सटीन, और थ्री से वन ऐड करेंगे फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, हो गया आपका आंसर। चलिए फ्रेंड्स लास्ट एक और एग्जांपल देख लेते हैं, जहाँ पे आपका दिया हुआ है thirty nine into thirty one. यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, जो कि है ये नाइन से अगर हम लोग वन इंटू करते हैं तो वहाँ तो सिंपल सा वन डिजिट का नंबर आता है जो कि होता है नाइन। और फिर हम लोग को जैसा बोला गया था कि थ्री से हम लोग को ऐड करना है वन, यानी कि फोर, फोर इंटू थ्री कर लेंगे वो आपका हो जाता है ट्वेल्व। और बीच में हम लोग को क्या करना है, बीच में हमें ज़ीरो बैठाना है, ठीक है। आप लोग ये भूलना मत, जब भी वन डिजिट का नंबर आए तो हम लोग बीच में ज़ीरो ज़रूर देंगे। चलिए फ्रेंड्स आपको मैं खुद से ट्राई करने को देती हूँ और आप लोग इसका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आ जाते हैं आज के हमारे दूसरे ट्रिक के ऊपर, जो कि बिल्कुल ही पहले ट्रिक का ऑपोजिट है। ऑपोजिट है मतलब हम लोग जो पहले जो नंबर ले रहे थे उसमें क्या था, जो पहला वाला डिजिट था वो सेम टू सेम था और दूसरा वाला डिजिट को दोनों को ऐड करके हमारा टेन हो रहा था। यहाँ पे क्या होगा कि पहला वाला डिजिट को ऐड करेंगे तो टेन आएगा और जो लास्ट के जो दो नंबर होंगे वो दोनों सेम होंगे। तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग फोर इंटू फोर कर लेंगे, जो कि हो जाता है आपका सिक्सटीन, और एट के साथ टू इंटू कर लेंगे, जो कि हो जाता है सिक्सटीन। मगर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो पहला वाला नंबर है फोर, इसको हम लोग सिक्सटीन से ऐड कर लेंगे, जो कि हो जाता है आपका ट्वेंटी। तो twenty sixteen is the multiplication of twenty four into eighty four. ठीक है, चलिए फ्रेंड्स एक और मैथ देख लेते हैं ताकि आपको समझ आए। तो हम लोग यहाँ पे ले लेंगे एटी सिक्स और ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, तो जो पहला नंबर है उसको करेंगे तो टेन हो रहा है और बाकी दो जो नंबर है वो सेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिक्स इंटू सिक्स करेंगे, जो कि हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स, और एट से अगर टू इंटू करेंगे तो सिक्सटीन, और ये जो सिक्स है उसको ऐड कर लेंगे, सिक्सटीन प्लस सिक्स करेंगे तो ट्वेंटी टू हो जाएगा। हो गया आपका आंसर। चलिए फ्रेंड्स एक आखिरी एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग, seventy four into thirty four. I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा ये कैलकुलेशन और आप लोग खुद से ये मैथ कर पाओगे अभी। तो फोर इंटू फोर आपका हो जाता है सिक्सटीन और सेवन इंटू थ्री आपका हो जाता है ट्वेंटी वन। तो हम लोग ट्वेंटी वन से क्या करेंगे, फोर ऐड कर लेंगे, तो ट्वेंटी वन प्लस फोर आपका हो जाता है ट्वेंटी फाइव। उम्मीद रखती हूँ फ्रेंड्स ये दो मल्टीप्लिकेशन के ट्रिक आपको समझ आई होंगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर ज़रूर बताएं।